सूपर स्टार सिंगर का मोस्ट पॉपलर बॉय मौहम्मत फैज आज हम उसके वारे में बात करेंगे कौन है मौहम्मत फैज और क्यों इतना वाइरल हो रहा है आप उसकी कोई भी वीडियो उठा के देख लीजे मिलियन सो व्यूज आ रहे हैं बेसिकली क्या है रीजन और क्यों इतनी तेजी से ये लड़का बढ़ रहा है आज उसके बारे में जानेंगे और अगर आपकी स्टोरी इनसे रिलेट होती है याने मौहमत फैज से रिलेट होती है तो फिर आप भी इस सक्सेस तक पौश सकते हैं मौहमत फैज एक इंडियन सिंगर है उपर से सौंग को वो लिखते भी हैं और अभी रिसेंटली सूपर स्टार सिंगर सीजन टू के अंदर वो पाट्सपेट किये हुए हैं और इस सो के अंदर जो जजिस हैं हिमेश रेसमिया, अलका यागनी और जाविद अली हैं वैसे तो ये ओरिजिनली जोदपूर, राजिस्तान के रहने वाले हैं लेकिन इनकी जो फैन फोलोइंग हैं काफी ज़ादा बढ़ रही हैं इनकी फैन फोलोइंग पाकिस्तान के अंदर भी काफी ज़ादा पोपुलर ही हो रहे हैं मुहमत फैज ने 14 साल की एज में ही काफी जाद मुकाम हासिल कर लिया है जो बड़े-बड़े सिंगर सायद मुश्किली कर पाते हैं सागीर एमद इनके फादर हैं और इनकी दो सिस्टर हैं जो इनसे बड़ी हैं इन्होंने अभी तक तीन टीवी सिरियल्स किये हैं तीनों ही सिंगिंग टीवी सिरियल्स हैं जिसके अंदर लब में इंडिया जो की एंड टीवी पे आया करता था और भही इन्होंने सारे गामापा लेटल चैम्प जो की जी टीवी पे आया करता था और अभी जो latest जो कर रहे हैं सूपर स्टार सिंगर के अंदर ये as a contestant participate करे हुए हैं तो guys भाई बोलना चाहूंगा success आपको एक दिन में नहीं मिलती एक रात में नहीं मिलती बंदे ने तीन-तीन source किये हुए हैं उसके बाद आज वो इतने popular हैं तो पहले सो में तो साइद इनको कोई जानता भी नहीं था लंबी इंडिया के अंदर तो बहुत कम ही लोग जानती थे लेकिन सारे गामा पा लेटल चैंप के अंदर इनकी जो और पॉपुलर्टी बड़ी और सूपर स्टार सिंगर के अंदर अब इनको हर कोई जानने लगा ह इनकी जो फैन फॉलॉइंग है धीरे धीरे बड़ी है तो कहीं न कहीं आपको भी शुरुवात एक सोसे ही करनी होती है उसके बाद धीरे धीरे आप इस मुकाम तक पोजते हैं बहुत सारे लोग स्टगल नहीं देखते हैं बहुत सारे लोग सीधा सकस देखते हैं के भाई ये बंदा इतना पोपुलर कैसे हो गया है सबसे बड़ी बात जो मुहमत फैज की जो फैमली है वो जादा कर सिंगिंग को सपोर्ट करती है निकि जो ग्रांड फादर उस्तार्क साखुर खान जो की काफी जादा पोपुलर है अपने टाइम के अंदर वो एक क्लासिकल जो चाहिक कर दो जो जो ग्रोथ होती है काफी अच्छी होती है तो मुहमत फैज की काफी से जुड़ा मरें सिख्तों आ रहे थे और उन्होंने भी इनको काफी ज़्यादा सपोर्ट किया था और वहीं जो Love Me India जो सोथ था जिसके अंदर हिमेश रेसमिया भी थे और ऐसा बोला जाता है कि सूपर स्टार सिंगर के अंदर हिमेश रेसमिया ही इनको लेकर आए हैं और ये उस टाइम Love Me India के अंदर भी नंबर 4 के अंदर आए थे याने टॉप 4 के अंदर इन्होंने अपनी जगा बनाई थी और उसके बाद सूपर स्टार सिंगर सीजन 2 के अंदर भी ऐसा बोला जाता है कि हिमेश रेसमिया ही इनको लेकर आए हैं और जब 2019 का सारे गामा पा लेटल चैंप हुआ था उसके अंदर भी ये फर्स्ट रन अप रहे थे और काफी ज़्यादा पोपुलरिटी उस टाइम भी इन्होंने हासिल करी थी और इसी के साथ इन्होंने बहुत सारे अवोर्ड भी जीते हैं बहुत सारे लाइफ पर्फोमेंस भी किये हैं तो इन सब चीजों को नजर अंदाज नहीं करना चाहिए एक सकसेस के पीछे और फिलाल अभी इनका एक ऑफिशल यूटूब चैनल भी है जहांपर आप इनकी लेटेस्ट वीडियो देख सकते हैं जहांपर ये डालते रहते हैं सिंगिंग करते रहते हैं और यही है बेसिक स्टोरी महमत फ्याज को लेकर बेसिकली इसका जो कंकुलूजन है वो यही न बूलना चाहिए बहुत सारे लोग जो good looking होते हैं जो personality wise अच्छे होते हैं उनको majorly लोग याद रखते हैं बाकि मैं किसी भी तरह का black and white के ऊपर कोई भी conclusion नहीं दे रहा मैं आपको बस बता रहूं कि ये चीज कही ना कहीं लोगों के mind में बैठ हुई है I hope आपको छोटी सी information पसंद आई होगी आपको पता चला हुआ कि basically महुमत फ्याज आज इतने popular क्यों है मिलते हैं किसी नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए take care and goodbye